राजधानी पटना में अपराध का ग्राफ बढ़ते जा रहा है और बढ़ते अपराध को लेकर patna police बैकफुट पर नजर आ रही है। इसी कड़ी में कोतवाली थाना क्षेत्र के जीपीओ के पास एक बड़ी वारदात को अपराधियों ने अंजाम दिया है। बताया जाता है कि जीपीओ के पूर्व कर्मचारी जीपीओ में पैसे निकालने के लिए पहुंचे थे और पैसे लेके जैसे ही वो अपने घर को जा रहे थे, पहले से घात लगाए अपराधियों ने पहले रेकी की और उसके बाद घटना को अंजाम देने के बाद फरार हो गए। इस पूरे घटना के बाद कोतवाली थाने घटनास्थल पर पहुंच के मामले की जांच में जुट गई है। बता, आपको बताते चले कि लगातार राजधानी में क्राइम के ग्राफ में बेतहाशा वृद्धि होते जा रही है। लगातार patna police के तरफ से यह दावा किया जाता है कि अपराध पर अंकुश लगाया जा रहा है। अपराध को रोकने के लिए पटना के एसएसपी राजीव मिश्रा के तरफ से क्राइम मीटिंग की जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी जो घटनाएं रुकनी चाहिए थी वो नहीं रुक पा रही है। जिस प्रकार से अपराधियों के हौसले लगातार बुलंद नजर आ रहे हैं और इस पूरे घटना के बाद लिखित आवेदन पीड़ित ने कोतवाली थाने में दर्ज कराई है, लिखित आवेदन दी है, दिया गया है। और इस पूरे मामले को लेके जो कोतवाली थाना प्रभारी राजन कुमार है उनके तरफ से ये कहा जा रहा है कि जल्द ही अपराधियों को पकड़ लिया जाएगा। अपराधियों को पकड़ने के लिए पुलिस की गश्ती टीम घटनास्थल पर पहुंची थी। आसपास के सीसीटीवी कैमरे को खंगाला गया। अपराधियों की धरपकड़ के लिए लगातार पुलिस के तरफ से छापेमारी की जा रही है। आपको बता दें कि कोतवाली थाने से कुछ ही कदम दूरी पे जीपीओ का इलाका पड़ता है, लेकिन सवाल उठना लाजमी है कि आखिर दिन के उजाले में अपराधी खुलेआम आते हैं, एक लाख रुपए की छिनतई करते हैं और उसके बाद घटनास्थल से फरार हो जाते हैं। पुलिस के तरफ से लगातार भले ही दावा किया जाए अपराधियों को पकड़ने के लिए, अपराध पर अंकुश लगाने के लिए लगातार 112 की टीम, क्यूआरटी की टीम, patna police की टीम, ये तमाम जो संसाधन है patna police के तरफ से सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं चप्पे चप्पे पे। उसके बावजूद अपराधी पूरी तरह से घटना को अंजाम दे रहे हैं। अब देखने वाली बात होगी कि इस पूरे मामले को लेके पुलिस कब तक अपराधियों को पकड़ पाती है या पुलिस का जो स्लोगन है कि आपकी सेवा में सदैव तत्पर, पुलिस जो दावा कर रही है उनके तमाम दावों की जो हवा हवा हवाई निकल जाती है तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन इस पूरे मामले को लेके कहीं ना कहीं पटना की गश्ती पर भी सवाल उठना लाजमी है। पटना से darsh news के लिए रोहित कुमार की रिपोर्ट।